नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे palm का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ palm के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक इंस्टेंट डिसीजन टेकिंग हैबिट को इंडिकेट करता है। इस कंडीशन में इमीडिएट एक्शन लेने की टेंडेंसी होती है और बहुत चुस्ती स्फूर्ति में और जल्दबाजी या हड़बड़ी में काम करने की आदत भी पाई जाती है। बहुत ज़्यादा पेशेंस नहीं होता, इम्पेशेंट और इम्पल्सिव टाइप का ये नेचर क्रिएट करता है। और जो भी कुछ पाने की चाहत होती है इतनी ज़्यादा होती है कि अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट नहीं टू हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स किसी भी काम में लगा पाने में सक्षम होते हैं। यानी बहुत ज़्यादा ही यहाँ पर ये यह एम्बिशियस टाइप ऑफ पर्सनैलिटी को भी क्रिएट कर रहा है। वहीं जो palm का आपका स्ट्रक्चर है वो रेक्टेंगुलर शेप में क्रिएट हो रहा है, जो कि बेसिकली इंडिकेट करती है कि आपका जो थिंकिंग है वो बहुत ज़्यादा हाई अप्रोच के अकॉर्डिंगली दिखाई पड़ रहा है और यही रीज़न है कि एम्बिशन डिज़ायर आपके अंदर बहुत ज़्यादा है। इस कंडीशन को कहते हैं फायर एलिमेंट हैंड और ये बेसिकली व्यक्ति को बहुत ज़्यादा चुस्ती स्फूर्ति या बहुत ही इमीडिएट एक्शन लेने की टेंडेंसी को इंडिकेट करता है। लगातार अपने काम में परिवर्तन करने की आदत होती है क्योंकि बहुत जल्दी किसी भी काम से ऊब जाते हैं। हमेशा वैरायटी अपने काम में देखने की आदत ये देता है। हाई थिंकिंग अप्रोच होने के कारण बहुत जल्दी किसी भी चीज़ से सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाता क्योंकि वो जो गोल है या वो जो थिंकिंग है वो बहुत ज़्यादा ही टॉप सेट होती है। इसलिए इस कंडीशन में हमेशा और अच्छा या और नया या और बेहतरीन पाने की चाहत ओवरऑल लाइफ में देखने को मिलती है। यही रीज़न भी है कि आपके हथेली में जो यूनियन लाइन है वो एक से ज़्यादा है, जो एक से ज़्यादा बार गहरे अटैचमेंट एंड रिलेशनशिप्स को भी इंडिकेट कर रहा है। लिटिल फिंगर की लेंथ में देखेंगे तो इसकी फिंगर जो है थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर से थोड़ी सी शॉर्ट है और वहीं जो मरकरी माउंट है वो डेवलप ठीक है। जब भी लिटिल फिंगर थोड़ी लोअर सेट होती है या इस प्रकार से शॉर्ट हो जाए तो हल्का सा शाइनेस नेचर में देखने को मिलता है और स्टेज पर टाइप ऑफ इश्यूज भी ये क्रिएट करता है। इसके अलावा जैसे कि देख सकते हैं कि मरकरी माउंट की स्थिति बहुत बढ़िया है, तो कम्युनिकेशन में धीरे धीरे आपका जो एक प्रकार से स्किल्स है वो अच्छा बिल्ड होता दिखाई पड़ेगा और मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज भी आपके पास देखने को मिलेगा। मैनेजमेंट या पंक्चुअलिटी, डिसिप्लिन, ये सारी चीज़ें धीरे धीरे कर अच्छे से मेंटेन होती दिखाई दे रही है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क है नहीं, दोनों की लेंथ तकरीबन सेम है, जो एक बेसिकली रिसर्चिंग नेचर को भी इंडिकेट करता है। हर बात के जड़ तक जाना, खुद के कहीं ना कहीं सोच विचार में रहना, खुद के ख्यालों में रहना, किसी प्रकार का डीप थिंकिंग करना, ये सब कॉम्बिनेशन होता है। जुपिटर की फिंगर आपको हमेशा रिस्क टेकर बनाएगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर भी बनाएगी, इसलिए कोई भी नया काम शुरू करते समय पीछे नहीं हटेंगे, ये जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटेंगे। और जो सूर्य की फिंगर है वो यहाँ पर आपको क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी देगी, इसलिए हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन या कुछ ना कुछ माइनर चेंजेस करने की आदत आपके अंदर रहेगा।
फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न की तरफ है। अध्यात्म रुचि व धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति को ये ज़्यादा बढ़ा देता है और फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच को भी क्रिएट करता है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना और फिंगर के जो नोट्स है वो जब डेवलप ऐसे क्लियर कट नहीं होते हैं तो ये कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है। इसीलिए बार बार डिसीजंस में या किए गए प्लानिंग्स में चेंजेस करते हुए दिखाई पड़ते हैं, खुद के बनाए गए योजना में डाउट ज़्यादा करते हैं, क्लैरिफिकेशन नहीं होता है, इसलिए बार बार अपने काम में या निर्णयों में परिवर्तन करते हुए दिखाई पड़ते हैं। फेलेंजस डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्क्स की स्थिति सामान्य है, तो फिजिकल फिटनेस तो कुल मिलाकर के ठीक दिख रहा है और जो थंब का साइज़ है वो यहाँ पर आपका सशक्त और मजबूत और लंबा भी है। तो सीखने समझने बातों को याद रखने की सक्षमता अच्छी हो जाती है क्योंकि मेमोरी शार्प होता है और इस कंडीशन में straight forward type of nature and personality create होता है, अर्थात टू द पॉइंट बात करने सुनना ही ज़्यादा पसंद करते हैं। आपका थंब थिन और टाइनी है तो तमाम तरह की लड़ाई झगड़ा झंझट या बहसबाजी जैसी चीज़ों से दूर आप जैसे ज़्यादा देखने को मिलते हो। जब भी फर्स्ट फेलेंज के ऊपर आड़ी रेखा होती है तो ये निशानी होता है हाइपर हाइपर टेंशन का, तो कहीं ना कहीं आप अपने ऊपर वरीज या कहीं ना कहीं स्ट्रेसेस ज़्यादा लेते हुए भी दिखाई पड़ रहे हैं। यव का चिन्ह है आपकी हथेली में, तो इंट्यूशन, सिक्स्थ सेंस, धार्मिक क्रियाकलापों के द्वारा या मेडिटेशन के द्वारा बहुत अच्छा दे देता है। सपनों के माध्यम से भविष्य के दृश्य देख पाने की योग्यता भी प्राप्त होती है, लेकिन ये ओपन है, इसीलिए ये दर्शा रहा है कि आपके अंदर कंसिस्टेंसी नहीं रहने वाला है। यह बहुत ही कम जो है काम में आप जो है कंटिन्यूटी बना पाते हैं, रुक रुक करके काम करने की आदत और अधिक खर्चीलापन आपके अंदर यह यव का चिन्ह जो ओपन है वो दिखा रहा है और ये दर्शा रहा है कि आपकी लाइफ का जो सेकंड फेज रहेगा, अर्थात थर्टी फाइव के बाद का जो समय रहेगा वो सबसे ज़्यादा जो है आपके जीवन का सक्सेसफुल पीरियड या ग्रोथ या फिर तमाम तरह के सुटेबिलिटी आपको थर्टी फाइव के बाद ही देखने को मिलेगा। और जब भी सेकंड फेलेंज पर सीधी खड़ी रेखाएं होती है तो तथ्यों के साथ अपनी बात को कहते हैं और थोड़ी बहुत जब आड़ी रेखा होती है तो इस कंडीशन में जो भी लॉजिक आप जैसे जातक लगाते हैं वो कहीं ना कहीं सेटिस्फाइड हो नहीं पाता है। इसीलिए इस कंडीशन में रिसर्च हमेशा करते हुए या फिर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गहन अध्ययन करते हुए दिखाई पड़ने लगते हैं। इसके अलावा अभी आते हैं आपके palm के क्लोजअप पे, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये जो फिंगर का जो सेटलमेंट है वो कुल मिलाकर के ठीक है और इस कंडीशन में किसी भी प्रकार के अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब कर पाने में सक्षम अच्छे दिखाई पड़ने लगते हैं। और अब डायरेक्ट बात करते हैं जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग, तो देखिए जुपिटर माउंट जब भी थोड़ा बहुत साइड से या बीच से दबता है तो फैमिली से दूर रहने के योग्य निर्मित करता है। इस कंडीशन में नॉलेज बहुत अच्छा होता है, लेकिन कई मरतबा उस नॉलेज को किसी के सामने शो नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा यहाँ जो प्रोग्रेस लाइन है, जितनी भी रेखाएं हैं आपकी, ये सब प्रोग्रेस लाइन है। प्रोग्रेस लाइन इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये व्यक्तियों के अंदर बहुत ज़्यादा जुनूनियत भर देता है। इसलिए आप जैसे जातकों में विल पावर बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, जो भी चाहते हैं जुनूनियत के बलबूते पर उन सारी चीज़ों को निश्चित रूप से हासिल कर पाने में सक्षम दिखाई पड़ते हैं।
यहाँ पर इस प्रकार की जब भी रेखा होती है तो लाइफ में हार नहीं मानते, जो थिंकिंग है बहुत बड़ी हो देखने को मिलती है। बहुत ऊंची सोच रखने वाले सात्विक इंसान और बहुत अच्छे ज्ञानवान, बुद्धिमत्ता, मजबूत किस्म का व्यक्तित्व दे देता है। इसीलिए इस कंडीशन में इसे प्रोग्रेस लाइन कहा जाता है, क्योंकि ये रेगुलर होने वाले ग्रोथ को, प्रोग्रेस को इंडिकेट करता है, क्योंकि आप जैसे ज़्यादा तक अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा सेटल्ड होना या सेटिस्फाइड होना पसंद नहीं करते, हमेशा और ज़्यादा या और बड़े कुछ पाने की चाहत देखने को मिलती है। इसलिए जो यहाँ पर जो पराक्रम है, प्रयास है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ते रहता है। इसके अलावा यहाँ पर एक और स्ट्रक्चर आप देखेंगे, ये एक आड़ी रेखा निकली हुई है और दूसरी एक और आड़ी रेखा यहाँ निकली हुई है। तो जब ऐसी आड़ी रेखा होती है तो इस कंडीशन में तमाम तरह के धर्म ग्रंथ और रहस्य विद्याओं के प्रति रुचि बढ़ने लगता है। और यही रीज़न है कि स्क्रिप्चर्स में आपका जो बिलीव है या फिर रिलीजन में बिलीव है या जो ऑकल्ट में बिलीव है वो एक्सट्रीम लेवल का और आगे बढ़ता चला जाएगा। और इन सारे नॉलेज के माध्यम से या इन सारे जो है process, process in the sense कि रिलीजन, ऑकल्ट, इन सब के माध्यम से आपको इंटरनल पीस एंड सेटिस्फेक्शन भी मिलेगा। तो जुपिटर एट द एंड आपका रिस्पॉन्ड अच्छा ही कर रहा है। थोड़ा सा ये दबने के कारण जो मैरिड लाइफ है वो सेटल जो है थोड़ा देरी से ही होता है। इसीलिए कहा गया कि फैमिली से दूर भी रहना पड़ता है, क्योंकि फैमिली और मैरिड लाइफ जुपिटर से ही देखते हैं। और इस कंडीशन में स्टार्टिंग में थोड़ा स्ट्रेस या स्ट्रगल होता है, लेकिन एट द एंड जुपिटर आपका रिस्पॉन्ड अच्छा ही कर रहा है, तो मैरिड लाइफ का सुख भी निश्चित रूप से बहुत अच्छे से आपको आने वाले समय में मिलेगा। सोसाइटी में स्टेटस भी अच्छा रहेगा, नॉलेज का यूटिलाइजेशन हो पाएगा, पावर, पोजीशन एंड अथॉरिटी, ये तीनों चीज़ें आपकी लाइफ में हंड्रेड परसेंट अच्छी आने वाली है। लक लाइन के बारे में देखेंगे तो यहाँ देख सकेंगे कि आपका जो लक लाइन है वो वी सिंबल के साथ स्टार्ट होता दिखाई पड़ रहा है। वी सिंबल का तात्पर्य ये होता है कि जब छोटे होते हैं यानी जब बचपन होता है तो उसमें एक से ज़्यादा स्किल्स कहीं ना कहीं डेवलप्ड होने लगता है व्यक्ति के अंदर में। तो वही आपके साथ भी हुआ है, एक से ज़्यादा स्किल्स में आप कहीं ना कहीं दिखाई पड़ रहे हैं बचपन से ही। फिर आपकी जो लक लाइन है वो बहुत स्ट्रांगली रन कर रही है और इसमें मून का जो कनेक्शन है, क्योंकि जितनी भी रेखाएं हैं सब आ कहाँ से रही है, मून से आ रही हैं। तो मून का कनेक्शन व्यक्ति को जन्म स्थान से दूर ले जाता है, नहीं तो फॉरेन कनेक्शन या फॉरेन सेटलमेंट देता है, या फिर मन का अत्यधिक काम करना या अपने पैशन हॉबी को फॉलो करना या बार-बार अपने काम में थोड़ा-थोड़ा चेंजेस करते करते अपने लाइफ में ड्रास्टिक चेंज लेकर के आना, ये सब कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। तो ये मून क्या करता है, मून लक लाइन आपके लक को सपोर्ट करती है कि आपका मन उस काम में लग रहा है, आपको बाहरी दुनिया लोगों का सहयोग मिल रहा है, आपको कंफर्ट जोन भी मिल रहा है। तो यही यहाँ पर दिखा रहा है कि बचपन से आपका जो भाग्य है कुल मिलाकर के बढ़िया ही रहा है, कोई इसमें तकलीफ नहीं रही है। और ये लक लाइन बहुत स्ट्रांगली चलता जा रहा है, लेकिन रुका कहाँ है, माइंड लाइन पे। तो माइंड लाइन पे लक लाइन रुकती है तो खुद के लिए गए डिसीजन या खुद के बनाए गए योजना या फिर अपने लिए गए डिसीजन में परिवर्तन करने के कारण आप जैसे जातकों के भाग्य में परिवर्तन होता है, या काम में जो है परिवर्तन होता है।
इसीलिए बहुत ज़्यादा इंटरनल पीस या सेटिस्फेक्शन किसी भी काम में आपको जल्दी नहीं मिलेगा। अभी आपकी उम्र अराउंड थर्टी के आसपास में है और ये जो चेंजेस है आपके लाइफ में लक के रिगार्डिंग वो सब आता दिखाई पड़ रहा है थर्टी सेवन के आसपास में। तो इस पीरियड में मल्टीपल सोर्सेज ऑफ अर्निंग होना या ड्रास्टिक चेंजेस अपने और काम के रिगार्डिंग करना, ये सब कॉम्बिनेशन पे आ रहा है। और फाइनली जब रेखा सैटर्न तक पहुंच रही है तो ये क्रॉस हो रही है, कट रही है। तो इसीलिए इस कंडीशन में कोई भी काम एक मेहनत में नहीं बनता है, रुक रुक करके बनेगा, देरी से बनेगा या फिर अत्यंत प्रयासों के बाद, मेहनत के बाद बनेगा। क्योंकि वो जो मेहनत का जो प्रोसेस है या किसी भी काम को करने का जो प्रोसेस है वो बहुत लेंदी इस कंडीशन में हो जाता है। इसीलिए इस कंडीशन में जल्दी इंटरनल पीस या हैप्पीनेस नहीं मिल पाता है। तो सैटर्न रेमेडी यहाँ पर एक करना है और ये रेखाएं मूड स्विंग्स भी देती हैं। तो इमोशन फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस या फिर माइनर चेंजेस होने के जो योग है यहाँ पर यह निर्मित कर देता है। यहाँ देख सकते हैं आप बारीकी से कि आपका जो भाग्य रेखा है उसमें लगातार आप देख सकते हैं कि चेंजेस होता आपको दिखाई पड़ेगा। और ये चेंजेस होना ख़राब नहीं होता है, बहुत अच्छा होता है, लेकिन बस इसमें दिक्कत क्या होती है कि ये कंसिस्टेंसी नहीं दिखा रहा है। ये जितनी भी रेखाएं हैं थर्टी सेवन एंड एट तक बहुत अच्छी कंसिस्टेंसी है, इवन फोर्टी टू एंड थ्री तक भी बहुत अच्छी कंसिस्टेंसी है। लेकिन ये जो सैटर्न है ये हमारा डेस्टिनी है, ये हमारा फाइनल रिजल्ट होता है। और जब कोई रेखा यहाँ तक पहुँचती है तो हंड्रेड परसेंट जो भी जर्नी शुरू किया होता है वो एक मेहनत में व्यक्ति का कंप्लीट होता है। ये ज़्यादा ऑब्स्टेकल्स नहीं आता है। लेकिन जब इतना रुक करके रेखा चले या फिर ऐसा क्रिस क्रॉस साइंस हो तो ऑब्स्टिकल्स हर छोटे छोटे काम में आने लगता है। और जैसे ही जो भी काम आपने पकड़ा उसको छोड़ेंगे तो ऑब्स्टिकल ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर सैटर्न रेमेडी करना अनिवार्य है, उसका सजेशन आपको whatsapp पर शेयर किया जाएगा। यहाँ देखेंगे आपके सैटर्न और जुपिटर के बारे में, तो यहाँ देख सकेंगे बहुत सारी रेखा यहाँ से निकल के जुपिटर की तरफ जा रही है। तो तथ्यों के साथ अपने बात को कहना, सुनना, लॉजिकल वे से थिंकिंग एंड अप्रोच रखना और इस कंडीशन में टू द पॉइंट बात रखना और ख़ासकर बहुत डीप एनालिसिस या नॉलेज गेन करना किसी भी पर्टिकुलर वर्क के रिगार्डिंग या टास्क के रिगार्डिंग यहाँ पर ये दर्शा रहा है। इसलिए आपके काम में कहीं ना कहीं एक परफेक्शन एंड फाइनल टच हमेशा बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। यहाँ पर जब भी स्क्वायर का साइन बनता है, क्योंकि ये सूर्य का क्षेत्र है और स्क्वायर का साइन यहाँ पर बनना प्रॉपर्टी के लिहाज से बहुत अच्छा माना जाता है। सोसाइटी में स्टेटस अच्छा हो या ना हो, लेकिन स्क्वायर का साइन इस बात को एश्योर करता है कि आपके लाइफ में कभी भी वेल्थ की कोई कमी होने नहीं वाली है। और क्योंकि ये सन के ऊपर है इसलिए बर्थ प्लेस से दूर हंड्रेड परसेंट खुद की प्रॉपर्टी बिल्ड होती है और बहुत आलिशान प्रॉपर्टी बनती है। सिक्योरिटी लाइफ में फाइनेंस के रिगार्डिंग वो या फिर वर्क के रिगार्डिंग, प्रोफेशनल लाइफ के रिगार्डिंग बहुत अच्छा होता है। एक तरफ स्क्वायर है, एक तरफ क्रॉस है। क्रॉस क्या करता है, किसी भी काम के रिगार्डिंग सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाती है, इसीलिए अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी और इनसिक्योरिटी आपको आपके वर्क के रिगार्डिंग ये फील करवाता रहेगा। ऐसा लगेगा कि अंडररेटेड वर्क कर रहे हैं या फिर बहुत कम मेहनत में दूसरे लोग बहुत ज़्यादा प्रगति कर रहे हैं या आपके साथ पक्षपात हो रहा है।
इसके अलावा अपने लोगों से धोखा मिलना, मिसगाइड, मिसयूज़ होना, डिफेम होना, ये सारे कॉम्बिनेशन अलग से क्रिएट होते रहते हैं। लेकिन जैसा कहा गया कि इधर स्क्वायर है, स्क्वायर का साइन प्रोटेक्शन का साइन है, तो चाहे कितना ही स्ट्रगल या स्ट्रेस करियर के रिगार्डिंग या कोई व्यक्ति कितना ही नाम क्यों ना बिगाड़ ले, आपका कुछ बिगाड़ ही नहीं पाएगा असल में, क्योंकि इन सारी चीज़ों से आपको अफेक्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपके लाइफ में पहले से सिक्योरिटी लेवल बहुत बढ़िया है। हाँ, ये क्रॉस आपको डेफिनेटली आपके काम के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन देगा, इसीलिए इसका क्या रेमेडी है, सैटर्न रेमेडी आप फॉलो करिए, आपका सूर्य ऑटोमेटिकली ठीक होगा। या गायत्री मंत्र का जाप करना या सूर्य को अर्घ देने से भी जो भी लाइफ में रुकावटें आ रही हैं या करियर के रिगार्डिंग डिफिकल्टीज फेस करना पड़ रहा है, नेम फेम डिफेम, ये जो भी इश्यूज हो रहे हैं, ये सब भी आपका ओवरकम बहुत इमीडिएट हो जाएगा। आपकी जो सूर्य की रेखा है वो मस्तिष्क रेखा के ऊपर से ही प्रारंभ हुई है, तो इस कंडीशन में जो भी नाम इज्जत कमाते हैं वो सब अपने खुद के दम पर कमाते हैं। जो भी रॉयल्टी या गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अपने लाइफ में मेंटेन कर पाते हैं, सब खुद के बुद्धिमत्ता, खुद की काबिलियत या खुद के दम पर ही कर पाते हैं। अब सूर्य के ऊपर आप और बारीकी से देख पाएंगे तो इधर बहुत सारी छोटी छोटी रेखाएं आपको यहाँ दिखेगी। ये सारी छोटी छोटी रेखाएं इन्फ्लुएंस करती हैं कि आप एक समय पर एक से ज़्यादा काम करें या फिर हर क्षेत्र में हाथ आजमाइए। बहुत जल्दी किसी भी काम से प्रभावित हो जाना, अपने मेन टास्क को छोड़ किसी दूसरे काम में अपना ध्यान लेकर के चल जाना, तो ये फोकस में बहुत ज़्यादा कमी और बेफिजूल की भागा दौड़ी, अननेसेसरीली स्टेप्स लेने जैसे योगों को निर्मित करता है। हालांकि इन सब के बावजूद भी आपकी सूर्य की जो रेखा है वो यहाँ पर मजबूत है। और दूसरा यहाँ पर we symbol का साइन भी है जिसे यशस्वी योग कहते हैं। आलीशान घर बनने से लेकर के नाम, इज्जत, शोहरत और सक्सेस आफ्टर स्ट्रगल, ये सब कॉम्बिनेशन दे रहा है। अच्छी बुद्धिमत्ता, सीखने समझने की सक्षमता, बातचीत में माहिर, सब बना रहा है। लेकिन ये जो क्रॉसेस का साइन है, इस कंडीशन में कहीं ना कहीं चीज़ें आसान नहीं होती हैं, आसानी से कुछ भी चीज़ नहीं मिलता है। स्ट्रगल स्ट्रेसेस फेस इस कंडीशन में करना पड़ता है। और इसी के अतिरिक्त यहाँ पर एक फिश सिंबल का साइन भी है जो अगेन आपको कुलदीपक बनाएगा। कुलदीपक यानी अपने घर परिवार में सबसे ज़्यादा सुखी, समृद्ध, धनवान या फिर बलशाली, यानी एक प्रकार से गुड पोजीशन में, पावर पोजीशन में लेकर के जाएगा। तो इसलिए स्ट्रगल है, लेकिन ये पॉजिटिव साइंस है, इसलिए आप सारे प्रॉब्लम को ईजिली फेस करते हुए आगे बढ़ पाएंगे, इसलिए कोई ज़्यादा चिंता वाली बात नहीं है। बीच में जो ये रेखा देख रहे हैं इसे विद्या रेखा कहते हैं। दूसरों को एडवाइस या सजेशंस अच्छे से दे पाने में सक्षम होते हैं। मरकरी माउंट के ऊपर जब भी ऐसी मल्टीपल्स लाइन की अवेलेबिलिटी होती है तो ये मीठी बोली, आकर्षित व्यक्तित्व या मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज देता है, बहुत अच्छा हीलर बनाता है। दूसरों को मोटिवेट कर पाना, अपने बातों से प्रेरित, प्रभावित या आकर्षित कर पाना, लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, या किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, किस सिचुएशन को कैसे हैंडल टेकल करना है, ये सारी चीज़ों का knowledge, business sense, marketing sense और कैलकुलेशन जैसी चीज़ों में माहिर होने और हॉस्पिटैलिटी व sympathetical type of nature and personality, साथ ही बहुत ही अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी, वॉइस टोन, ये सारे कॉम्बिनेशन ये देता है। इस कंडीशन में कभी भी पैसों की, लोगों की या किसी भी काम की कोई भी कमी होती नहीं है। हमेशा लोगों से घिरे रहेंगे, लोग खुद आगे से आकर के अप्रोच करेंगे आपके पास में या आपकी संगत को एंजॉय करेंगे। कभी भी धन की यानी वेल्थ की कमी होती नहीं है और स्किल्स इतना ज़्यादा या इतनी वैरायटी का देखने को मिलता है कि काम की कमी नहीं होती है। तो ये मरकरी ओल्ड एज में भी इस प्रकार का मरकरी बहुत ही अच्छा लेवल का धन देता है। इसके अलावा जो हृदय रेखा की स्थिति है, उसके पहले यूनियन लाइन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आपकी जो यूनियन लाइन की स्थिति है वो तीन दफ़ा मौजूद है और तीन जब यूनियन लाइन होती है तो उम्र दिखा रहा है ट्वेंटी सेवन एंड एट का, उम्र तकरीबन थर्टी टू के आसपास का एंड उम्र तकरीबन थर्टी फोर एंड सिक्स का भी, यानी इन पीरियड में आपके रिलेशन बिल्ड होने के चांसेस स्ट्रॉन्ग है। लेकिन इन सब में आप देखेंगे कि यहाँ छोटी छोटी रेखाएं आकर के आपको काट करके जा रही है, तो यानी ये जो रिलेशन आपके जो बिल्ड हो रहे हैं या फिर इन सब रिलेशन में जो भी डिस्टर्बेंस आएगा या फिर अलगाव होगा या डिटेचमेंट होगा, वो किसी तीसरे व्यक्ति के इन्फ्लुएंस होने के द्वारा या मिसअंडरस्टैंडिंग के द्वारा ही होने वाला है। इसीलिए ये छोटी छोटी रेखाएं काट करके जा रही हैं। और आपका जो डेडिकेशन है आपके स्पाउस के प्रति बहुत रहने वाला है, इसलिए छोटी छोटी रेखाएं ऊपर की तरफ उठी हुई हैं। वहीं यहाँ पर देखेंगे आपकी हृदय रेखा के बारे में, तो हृदय रेखा की स्थिति में देख पाएंगे कुल मिलाकर के सीधे चल रही है और ये सीधे हार्ट लाइन जो है आपकी वो जुपिटर से जुड़ गई है। तो workaholic nature, honest, practical, logical and एक प्रकार से सिंपैथेटिकल नेचर एंड अप्रोच, ये सब कॉम्बिनेशन दे रहा है। इस प्रकार की हृदय रेखा वाले चाह करके भी किसी के साथ बुरा नहीं कर पाते। हाँ, लॉजिकल पर्सनैलिटी रहेगा, बहुत जल्दी ट्रस्ट जो है नहीं होता या फिर बिलीफ सिस्टम थोड़ा सा वीक होता है, यानी इस कंडीशन में गलत लोगों पे भरोसा कर लेते हैं या फिर बहुत जल्दी जेन्युइन लोगों पे भरोसा नहीं कर पाते, ऐसे थोड़े माइनर इश्यूज ही देता है। लेकिन सबसे मेन बात इसमें यह है कि इसका पूरा जो कनेक्शन हो जो जुपिटर से हो गया है, ये बता रहा है कि आप बहुत ज़्यादा सात्विक, साफ सुथरे दिल के व्यक्तित्व और बहुत ही ज़्यादा सिंपैथेटिकल और sentimental type of nature and personality के दिखाई पड़ रहे हैं। यहाँ पर जब भी रेखा ऐसे नीचे की तरफ आती है तो लगातार इमोशनल हर्ट होने के चांसेस ये बिल्ड करता है और वो किसी भी कारण से हो सकता है। जैसे किसी को पैसा दिया वापस ना मिले, किसी के लिए बहुत ज़्यादा डेडिकेशन दिखा रहे हैं लेकिन वो तवज्जो ना दे, क्रेडिट ना दे, बहुत मेहनत हो रही है, इमोशन को सेक्रीफाइस कर रहे हैं किसी भी चीज़ के लिए, काम के लिए, लेकिन उसके रिगार्डिंग भी क्रेडिटेबिलिटी या वैल्यूज़ गेन, एक्सपेक्टेड गेन्स ना मिले। बहुत सारे ऐसे रीजंस भी होते हैं जिसमें एक्सपेक्टेशन किसी से ज़्यादा हो, वो फुलफिल ना हो, तो भी ऐसे इमोशनल हर्ट होते हैं। कुछ मत करिए, मेडिटेशन शुरू करिए, जॉगिंग शुरू करिए, सुबह जल्दी उठ करके प्राणायाम करिए, आपके इमोशंस कंट्रोल होने लगेंगे, आपका इमोशनल हर्ट होना बंद हो जाएगा।
क्योंकि प्राणायाम इन सारी चीज़ों से जो टॉक्सिन्स अंदर के होते हैं वो सब निकल पाते हैं, तो इमोशंस सेटल डाउन होते में ज़्यादा समय फिर नहीं लगता है। यहाँ देखेंगे अब माइंड लाइन के बारे में, तो माइंड और लाइफ लाइन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ठीक नहीं है। छोटा एक आइलैंड भी है, तो कहीं ना कहीं हेल्थ के रिगार्डिंग स्ट्रगल आपको बचपन में रहा है। फिर माइंड लाइन का स्ट्रक्चर कुल मिलाकर के ठीक चला और इसमें चेंजेस होना शुरू हुआ उम्र 25 एंड 6 है। प्रोग्रेस लाइन निकलना शुरू हुई, यानी प्रगति आपने अपने खुद के डिसीजन या काम के रिगार्डिंग करना शुरू किया 25 में, 27 एंड 31 एंड 2 में भी। अभी माइंड लाइन की स्थिति बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अब जो भी चेंजेस होने वाला है माइंड लाइन में वो होगा सब 37 के बाद में। तो 37 के बाद में क्या होगा, आप अपने काम में परिवर्तन करेंगे या फिर कहीं ना कहीं नए स्किल्स के ऊपर काम करेंगे, और वो समय ऐसा रहने वाला है जिसमें आपके काम में, मेंटेलिटी में ड्रास्टिक वे में चेंजेस आएगा। इसलिए जो आपकी सूर्य की रेखा वो बहुत लेट निकल रही है, यानी 37 के बाद ही निकल रही है। उसी के बाद आपको प्रॉपर नेम, रिस्पेक्ट या सक्सेस या बहुत एक्सट्रीम लेवल का गुडविल उस पीरियड के आसपास में क्रिएट होगा। लेकिन ये जब सूर्य रेखा क्रिएट हो रही है या माइंड लाइन चेंज हो रही है, उसी समय आपकी लक लाइन भी पूरी की पूरी तरह से फ्लक्चुएट और चेंज हो रहा है, यानी आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ेगा, हार्ड वर्क बढ़ेगा, लेकिन अर्निंग कैपेबिलिटीज़ भी लाइफ में बढ़ेगी। Mind line at the end आपकी नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, तो शॉर्टकट में काम निकलवाना या straight forward nature and approach रखना, ये सब कॉम्बिनेशन यहाँ पर ये देता है। इस कंडीशन में सीखने, समझने, बातों को याद रखने की सक्षमता ठीक होती है। बहुत ज़्यादा कचरा अपने दिमाग में नहीं र-, नहीं रखते हैं, यानी बहुत जल्दी मूव ऑन कर पाने में, लेट गो कर पाने में, पुरानी बातों यादों को या, अ, मेमोरीज को छोड़ पाने में सक्षम दिखाई पड़ते हैं। लगातार जो इमोशन यहाँ रेखाएं आ रही हैं नीचे, ये दर्शा रही है कि बहुत ज़्यादा अपने इमोशंस पे ध्यान नहीं देते हैं या फिर अपने इमोशंस को सेटल अच्छे से नहीं कर पा रहे, इसलिए लगातार इमोशनल हर्ट हो रहे हैं। लेकिन ये जो माइंड लाइन है ये दर्शा रही है कि बहुत जल्दी जो भी इमोशनल डिस्टर्बेंस या ट्रबल रहते हैं उन सबसे आप रिकवर करते दिखाई पड़ रहे हैं। एग्रेशन जैसी चीज़ें आपके अंदर ज़्यादा नहीं है, कूल काम टाइप का नेचर एंड पर्सनैलिटी आपके अंदर दिखाई पड़ रहा है। और लाइफ लाइन के फ्लो में भी आप देखेंगे कि यहाँ पे भी आपकी मल्टीपल प्रोग्रेस लाइन निकलती दिखाई आपको पड़ेगी। ये सारी की सारी रेखाओं को कहते हैं सेल्फ मेड लक लाइन, जिसका तात्पर्य होता है कि सिर्फ खुद के मेहनत या पराक्रम कोशिशों के बदौलत जीवन में ज़्यादा तरक्की या समृद्धि को हासिल करना। ये रेखाओं का उद्गम जो हो रहा है वो हो रहा है उम्र 28 से लेकर के उम्र तकरीबन यहाँ पर 38 के एज के आसपास तक। तो लगातार अपने प्रयत्नों से आपको लाभ मिलेगा। सहयोग आपके जीवन में उम्र 32 के आसपास में बहुत मजबूत तरीके से आ जाएगा। और जितनी भी ये छोटी-छोटी रेखाएं हैं ये सब माइनर ऑब्स्टिकल्स देती है, जो मोस्ट प्रोबेबली फैमिली, हेल्थ या फिर वर्क के रिगार्डिंग ही देखने को मिलता है। और लाइफ लाइन का जो फ्लो है वो यहाँ पर आपके बाहर की तरफ झुका हुआ है, तो बर्थ प्लेस से दूर ही सेटलमेंट के प्रोमिनेंट चांसेस आपके दिखाई पड़ रहे हैं, परमानेंट सेटलमेंट के चांसेस।
इंटरनल मार्स की स्थिति ठीक है और यहाँ पर आप देखेंगे कि एक ट्रायंगल का साइन आपको देखेगा। मंगल पे ऐसा ट्रायंगल होना प्रॉपर्टी एंड प्रॉस्पेरिटी दोनों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। जितने भी छोटी छोटी रेखाएं हैं ये सपोर्ट सिस्टम को इंडिकेट करती है जो कहीं ना कहीं से आपको मिलते रहेगा, यानी टेम्परेरी पीरियड के लिए दूसरों के द्वारा सपोर्ट आपको मिलेगा, टेम्परेरी पीरियड के लिए टेम्परेरी पर्सन से सपोर्ट आपको मिलेगा। इंटरनल मार्स की स्थिति तकरीबन ठीक है, तो फिजिकल फिटनेस के रिगार्डिंग डिस्टर्बेंस इतना नहीं है। आउटर मार्स भी डेवलप ठीक है तो मेंटली फुली स्ट्रॉन्ग है, करेज अच्छा है। शुक्र डेवलप ठीक है तो luxuries, comfort, royalty and standard of living बढ़िया रहने वाला है। तमाम तरह के कंफर्ट्स को एंजॉय करते हुए प्लेजर को फुलफिल कर पाएंगे। आड़ी रेखा अननेसेसरी वरीज को क्रिएट करती है जो over thinking, negative thinking, family pressure और रिलेशनशिप के रिगार्डिंग आता है। तो जो व्यक्ति जैसा उसको वैसे एक्सपेक्ट करना, एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा नहीं लगाना, बहुत ज़्यादा अंडर कंट्रोल किसी भी रिलेशन को ना करना, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ना होना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये चीज़ चारों चीज़ें मेंटेन आपने कर ली, आपका शुक्र इतना अच्छा रिस्पॉन्ड करेगा कि प्लेजर के साथ साथ तमाम तरह के डिज़ायर, एम्बिशन और peacefulness and happiness married life में दे देगा और ओवरऑल फैमिली लाइफ में भी दे देगा। लेकिन इन चारों चीज़ों में किसी भी एक चीज़ में अगर आप इंगेज हो गए, जैसे पॉजिटिवनेस आपके अंदर थोड़ा ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं आपको रिलेशन के रिगार्डिंग स्ट्रगल आ जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। और सीधी खड़ी रेखा अपॉर्चुनिटीज़ दे रही हैं ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो सके। शुक्र जब किसी का डेवलप ज़्यादा होता है, परफ्यूम लगाने का शौक, साफ़ सुथरे कपड़े पहनने का शौक, घूमने फिरने का शौक, अपने आप को बहुत ऊपर से नीचे बहुत सही ढंग से मेंटेन करने का शौक, आस पड़ोस का वातावरण बहुत साफ़ सुथरे रखने का शौक, रॉयल्टी इतनी ज़्यादा होने लगना कि खर्चे सबसे पहले करते समय, मतलब जैसे फ्रेंड कलीग्स किसी के साथ बाहर जा रहे हैं तो सबसे पहले पर्स आपका निकलने लगना, यूनिक चीज़ें पसंद आना, और कोई भी चीज़ यहाँ पर अगर आप पसंद कर रहे हैं तो ब्रांडेड चीज़ें ही पसंद करना, ये सब जब शुक्र डेवलप्ड होता है ये सब आदतें आती हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा परफेक्शन या डिवोशन किसी भी पर्टिकुलर एक प्रकार से डिज़ायर के प्रति ये इंडिकेट करने लगता है। इसलिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव थिंक, ओवर थिंकिंग या बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ का लत अपने ऊपर नहीं लाना है, क्योंकि ये आड़ी रेखा सब अननेसेसरी वरीज को क्रिएट करती है और अननेसेसरीली जब एक्सपेंसेस भी होते हैं तब भी ऐसी आड़ी रेखा आती है। तो इन सब चीज़ों के ऊपर आपको बारीकी से ध्यान रखना पड़ेगा। केतु की स्थिति सामान्य है और चंद्र की बात करें तो देख सकते हैं कि चंद्र से बहुत सारी रेखाएं आपकी निकलती जा रही है। तो बहुत सारी चीज़ें या बहुत सारे काम करने का मन एक ही समय कर रहा होता है। तो इस कंडीशन में ये multitasking nature, multiple thinking and approach को क्रिएट करता है। आड़ी रेखाएं यात्राओं को सौभाग्य, मन विचलित या ध्यान भटकाने जैसे योगों को निर्मित करती है। इधर भी स्क्वायर के कुछ छोटे छोटे साइंस हैं, इसके लिए देख सकते हैं यहाँ पर एक हल्का सा साइन आपको देखने को मिलेगा, एक छोटा सा साइन यहाँ देखने को मिलेगा। अभी ये बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है, इन फ्यूचर अगर ये प्रोमिनेंट होता है तो फॉरेन लैंड में ही किसी बहुत बड़े प्रकार का काम करते हुए या किसी न किसी प्रकार से बहुत बड़े लेवल या पावर पोजीशन तक पहुँचते हुए देखने को मिलेंगे। मनी ट्रायंगल फुली ओपन है, सीधी बात है, पैसा आएगा ठीक, रुकने नहीं वाला है, खर्चे एक्सट्रीम लेवल के होंगे। रेक्टेंगल का फॉर्मेशन मंगल पे, तो प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना सबसे ज़्यादा फ्रूटफुल रहेगा। रियल एस्टेट से बहुत ज़्यादा लाभ आपको मिलेगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट हैंड में, तो यहाँ एक सबसे पहला साइन यहाँ देखेंगे आप, क्रॉस का साइन। क्रॉस का साइन यहाँ पर जब होता है, जब भी माइंड और हार्ट लाइन के बीच में, तो ये व्यक्ति को लक्की बनाता है, क्योंकि इस कंडीशन में लीडरशिप क्वालिटीज़ इंक्रीज होने लगती है, स्पिरिचुअलिटी बहुत इंक्रीज होने लगती है, किसी के लिए दुआ बददुआ बहुत जल्दी लगने लग जाता है और बहुत बड़े लेवल का टास्क अपने लाइफ में करने लगते हैं, सोशली बहुत ज़्यादा एक्टिव होने लगते हैं, लोगों के लिए बहुत कुछ आगे से रह कर के करने लगते हैं। तो पावर, पोजीशन, अथॉरिटी ये चीज़ें मिले ना मिले, लेकिन पुण्य प्रताप के कार्य बहुत करने लगते हैं और वो पुण्य प्रताप के कार्य का लाभ आपको आने वाले समय में या आपके बच्चों के द्वारा या आपके पूर्वजों को निश्चित रूप से मिलेगा। तो क्रॉस का साइन इस प्रकार का जब हो तो कोई भी नेगेटिव ये नहीं होता है। ये इस स्पिरिचुअलिटी में और ओवरऑल देखा जाए तो वेल्थ में, दोनों में बहुत ज़्यादा ही इंक्रीजमेंट देने वाला होता है। दूसरी बात, लेफ्ट हैंड में देखें तो आपको माइंड लाइन में बहुत चेंजेस दिखेगा। पहले माइंड लाइन में छोटी छोटी रेखा नीचे की तरफ दिखेगी जो मेंटली स्ट्रेस को इंडिकेट कर रही है। फिर एक एक रेखा आपकी सूर्य की तरफ झुक गई जो एडमिनिस्ट्रेशन में या कहीं ना कहीं पावर पोजीशन में लेकर के जा रही है। फिर उसके बाद यहाँ देखेंगे कि माइंड लाइन में ही डायरेक्ट चेंजेस हो गया और ये पीरियड है थर्टी फाइव का ही। फिर बायफोर्का का साइन है जो कि multiple type of thinking and approach को और अलग अलग तरीके से काम करने की गतिविधि को दर्शा रहा है। तो इस कंडीशन में आपको अपने मेंटल और इमोशनल हेल्थ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है और इसीलिए आपको मेडिटेशन करना, प्राणायाम करना, जॉगिंग एक्सरसाइज करना या जो भी अपने अंदर टॉक्सिन्स हैं उसको बाहर निकालना ज़रूरी है। बाकी कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं है और आप कहीं ना कहीं आगे चल कर के रिसर्च या फिर किसी न किसी प्रकार के अपने पैशन हॉबी के ही द्वारा अच्छा खासा नेम फेम या रिस्पेक्ट कमा पाने में सक्षम रहेंगे। लक के रिगार्डिंग, हेल्थ के रिगार्डिंग या ओवरऑल लाइफ स्टाइल के रिगार्डिंग कोई बेसिकली कमी या परेशानी नहीं है। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।